हेलो दोस्तों, आप सभी का स्वागत है हमारे YouTube channel edu pradeepedubodh पर। प्रधान शिक्षक परीक्षा 2024 सभी शिक्षक बंधु तैयारी में लगे होंगे। इनका एग्ज़ाम जून में होने वाला है, तो आप लोग अच्छा ढंग से तैयारी कीजिए। आज आप सभी के लिए प्रधान शिक्षक परीक्षा 2024 का सिलेबस के आधार पर डीएलएड UNIT 3, डीएलएड इकाई 3 का पाठ्यचर्या एवं पाठ्यक्रम तथा कार्य केंद्रित शिक्षण समस्या, ये मुख्य टॉपिक आप सभी के लिए लेकर आए हैं। और इन टॉपिक से जितने भी परीक्षा उपयोगी प्रश्न बनेंगे, बने हैं, वह सभी प्रश्न आप सभी के लिए लेकर आए हैं। तो आइए क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। इससे पहले आप यदि मेरी चैनल पर पहली बार आए हैं तो ज़रूर मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए और वीडियो पसंद आए तो लाइक करके और दूसरों को भी शेयर कर दीजिए। तो आइए क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। आज का पहला सवाल है प्रयोजनवादी। पहला प्रश्न है, प्रयोजनवादी पाठ्यचर्या में कौन एक प्रमुख विषय के रूप में शामिल नहीं होता है? जिसका ऑप्शन ए है स्वास्थ्य विज्ञान, बी है कला, सी है शारीरिक शिक्षा और डी है गृह विज्ञान। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा तो ऑप्शन बी कला। ध्यान रखिएगा, प्रयोजनवादी पाठ्यचर्या में कौन एक मुख्य प्रमुख विषय के रूप में शामिल नहीं है? तो निगेटिव है तो निगेटिव का निगेटिव ही इसका आंसर जाएगा। जैसे जैसे आप वीडियो में आगे बढ़ेंगे क्वेश्चन का लेवल बढ़ेगा, इसीलिए पूरा वीडियो को अंत तक देखिए, अपनी तैयारी को मजबूती प्रदान कीजिए। आज का दूसरा सवाल है, किस पाठ्यचर्या में वैज्ञानिक विषयों को प्रमुख तथा मानवीय विषयों को गौण स्थान दिया जाता है? कि, किस पाठ्यचर्या में वैज्ञानिक विषय को प्रमुख तथा मानवीय विषयों को गौण स्थान दिया जाता है? जिसका ऑप्शन ए है प्रकृतिवादी पाठ्यचर्या, बी है प्रयोजनवादी पाठ्यचर्या, सी है आदर्शवादी पाठ्यचर्या और डी है यथार्थवादी पाठ्यचर्या। तो इसका राइट आंसर आप लोगों का क्या हो जाएगा? प्रकृतिवादी पाठ्यचर्या में जो है वैज्ञानिक विषय को प्रमुख और मानवीय विषय को गौण स्थान दिया जाता है। ध्यान रखिएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। आज का तीसरा सवाल है, पाठचर्या के दार्शनिक आधारों में निम्न में से कौन एक सम्मिलित है? कौन एक सम्मिलित है? प्रकृतिवादी, बी है प्रयोजनवादी, सी है आदर्शवादी और डी है यथार्थवादी। पाठचर्या के दार्शनिक आधारों में ध्यान रखिएगा, तो इनमें से कौन उसका राइट आंसर हो जाएगा आप लोग बताइए। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा पाठचर्या के दार्शनिक आधारों पर ना, तो इसमें से सभी होना चाहिए। प्रकृतिवादी भी है, प्रयोजनवादी है, आदर्शवादी भी है और यथार्थवादी भी है। इसका राइट आंसर हो जाएगा ए, बी, सी और डी। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। आज का चौथा सवाल है, किस पाठचर्या पाठ्य की रचना आदर्शों, विचारों एवं शाश्वत मूल्यों के आधार पर होती है? किस पाठ्य की रचना, ध्यान रखिएगा, किस पाठ्य की रचना आदर्शों, विचारों एवं शाश्वत मूल्यों के आधार पर होती है? जिसका ऑप्शन ए है प्रकृतिवादी, बी है प्रयोजनवादी, सी है आदर्शवादी और डी है यथार्थवादी। तो क्वेश्चन है, पाठ्य की रचना आदर्शों, विचारों और शाश्वत मूल्यों के आधार पर होती है। तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन सी, इसका राइट आंसर हो जाएगा आदर्शवादी। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, पाठ्यचर्या का निर्धारण किस आधार पर किया जाता है? पाठ्यचर्या के निधा-, का निर्धारण दार्शनिक आधार पर बिल्कुल सही है, मनोवैज्ञानिक आधार पर यह भी सही है, समाजशास्त्रीय आधार पर यह भी सही है। तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? उपर्युक्त सभी। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है छह, पाठ्यचर्या की अवधारणा में निम्न में से किसको शामिल किया जाता है? किसको? विषय वस्तु को बिल्कुल सही, उद्देश्य ये भी सही, संगठन ये भी सही है और डी उपयुक्त में से सभी, ये भी सभी, सभी चीज को जो है सम्मिलित किया जाता है। चलिए आ-, आगे बढ़ते हैं। पाठ्यचर्या की संकल्पना के संदर्भ में सबसे चर्चित परिभाषा निम्न में से किसकी मानी जाती है? पाठ्यचर्या की संकल्पना के संदर्भ में सबसे चर्चित परिभाषा जो है किसकी मानी जाती है? तो कनिंघम की, है ना, ध्यान रखिएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, विद्यालय की शिक्षा व्यवस्था का केंद्र बिंदु होता है। विद्यालय की शिक्षा व्यवस्था का केंद्र बिंदु होता है, क्या होता है? विद्यालय भवन, पाठशाला, विद्यालय की पुस्तकें, विद्यालय के उपकरण। तो विद्यालय की शिक्षा व्यवस्था का जो केंद्र बिंदु जो होता है वह होता है पाठ्यचर्या, ध्यान रखिएगा, बहुत मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं।
किस विचारधारा के अंतर्गत वैज्ञानिक विषयों की अपेक्षा मानवीय अध्ययनों पर विशेष बल दिया जाता है? है ना? तो प्रकृतिवादी बिल्कुल नहीं, प्रयोजनवादी इसमें भी नहीं, अस्तित्ववादी ये बिल्कुल सही है। ये इस अस्तित्ववादी में जो है वैज्ञानिक विषयों की अपेक्षा जो है मानविक अध्ययनों का विशेष बल दिया जाता है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। इससे पहले आपसे रिक्वेस्ट है, वीडियो पसंद आया है तो ज़रूर एक लाइक कीजिए, आपका एक लाइक मुझे मोटिवेट करता है। और जो पहली बार मेरी चैनल पर आए हैं तो ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिए। जिसने अभी तक मेरी चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं, ऐसा ही कंटेंट आपको मिलेगा। और नेक्स्ट वीडियो की सूचना प्राप्त करने के लिए बेल आइकन को ज़रूर प्रेस कर लीजिए। जैसे ही वीडियो अपलोड होगा तो आपको इसकी सूचना ज़रूर मिलेगी। तो चलिए आज का दसवां प्रश्न है, निम्न में से किस विद्वान ने एक नवीन सामान्य सामाजिक विज्ञान समाजशास्त्र को जन्म देकर शिक्षा में समाजशास्त्रीय प्रकृति को पूर्ण बना देने की सुदृढ़ आधारशिला रखी है ना? किसने? तो अगस्ट कॉम्ते ने। ध्यान रखिएगा, अगस्ट कॉम्ते ने एक नवीन सामान्य सामाजिक विज्ञान समाजशास्त्र को जन्म देकर शिक्षा में समाजशास्त्रीय प्रकृति को पूर्ण बना देने की सदृश आधारशिला रखी। किसने? तो अगस्ट कॉम्ते ने। ध्यान रखिएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, आज का ग्यारहवां क्वेश्चन है, निम्न में से एक कौन पाठचर्या के समाजशास्त्रीय आधार से संबंधित है? निम्न में से कौन से, है ना, पाठचर्या के समाजशास्त्रीय आधार से संबंधित है, है ना? तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? तो आधार से संबंधित है कौन कौन? तो सामाजिक स्थिति भी है, परिवार भी है, समाज की प्रकृति भी है और ये सभी। तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? ये सभी। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन बारह है, शिक्षा में मनोवैज्ञानिक प्रकृति से तात्पर्य है। क्या तात्पर्य है? शिक्षा में मनोवैज्ञानिक, शिक्षा को मनोविज्ञान पर आधारित होने से है। बिल्कुल बिल्कुल ये राइट है, है ना, यही इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन ए इसका राइट आंसर हो जाएगा, है ना। चलिए ध्यान रखिएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन के बढ़ते हैं। आज का तेरहवां सवाल है, निम्न में से एक कौन एक मनोवैज्ञानिक तत्व नहीं है? निगेटिव नहीं निकालना, मनोवैज्ञानिक तत्व इनमें से कौन नहीं है, है ना। तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? आप लोग निकालिए, क्या होगा? धार्मिक संगठन होगा, क्या अभिवृत्ति होगा, क्या आकांक्षा होगा, क्या अभिरुचि होगा? तो क्या हो जाएगा? धार्मिक संगठन, है ना। धार्मिक संगठन जो है एक मनोवैज्ञानिक तत्व नहीं है। तो क्वेश्चन का लेवल जैसे जैसे आप वीडियो में आगे बढ़ेंगे क्वेश्चन का लेवल हाई होगा और अपनी तैयारी को मजबूती प्रदान कीजिए, पूरे वीडियो में बने रहे और जितने भी क्वेश्चन लाए हैं इसी कंटेंट से लाए हैं और परीक्षा उपयोगी लाए हैं, इसीलिए पूरा वीडियो को देखिए और पसंद अभी तक जो लाइक नहीं किए हैं मेरी वीडियो को लाइक जरूर कर दीजिए। आज का चौदह प्रश्न है, एनसीएफ का विस्तृत रूप है, बहुत मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। एनसीएफ का विस्तृत रूप क्या है? National character fund, national curriculum format, national curriculum framework, इनमें से कोई नहीं। तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन सी, एनसीएफ का फुल फॉर्म हो जाएगा नेशनल करिकुलम फ्रेमवर्क, है ना। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, पाठ्यचर्या में ध्यान रखिएगा, पाठ्यचर्या में कार्य शिक्षा की भूमिका दृष्टिगोचर होती है, है ना। कार्य शिक्षा की भूमिका दृष्टिगोचर होती है। क्या होगा? छात्रों के विकास से बिल्कुल, रचनात्मक की वृद्धि बिल्कुल, मूल्यों और एवं कौशलों का विकास बिल्कुल। ये इसका मतलब इसका राइट क्या हो जाएगा? सभी, ये इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी, सभी, ये सभी, है ना। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। आज का सोलहवां प्रश्न है, कार्य केंद्रित शिक्षण शास्त्र की प्रमुख समस्या नहीं है, नहीं है, ध्यान रखिएगा, नहीं है। व्यवहारिक ज्ञान की कमी बिल्कुल, शारीरिक श्रम का महत्व, सामाजिक मूल्यों की कमी और ये सभी। तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? शारीरिक श्रम को महत्व, ये प्रमुख समस्या नहीं है, है ना। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। आज का सत्रहवां सवाल है, बालकों में अंतर्निहित शक्तियों का विकास करने के लिए करने हेतु क्या करना चाहिए? अंतर्निहित शक्तियों का विकास करने हेतु क्या करना चाहिए? पहला है बालक के व्यवहार का अध्ययन करना चाहिए, है ना। बालक के रुचियों का अध्ययन करना चाहिए, बालक के व्यवहार का अध्ययन कर उनकी मूल्य प्रवृत्तियों के अनुसार शिक्षा दी जानी चाहिए। बिल्कुल राइट है ये, ऑप्शन सी इसका क्या हो जाएगा? राइट आंसर हो जाएगा। क्या कह रहा है? बालकों में अंतर्निहित शक्तियों का विकास करने हेतु क्या करना चाहिए? तो यही नहीं करना चाहिए कि बालक के व्यवहार का अध्ययन कर उसकी मूल प्रवृत्तियों के अनुसार शिक्षा दी जानी चाहिए। बिल्कुल राइट है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। आज का अठारहवां प्रश्न है, मनोविज्ञान की सहायता से शिक्षाविद पाठ्यचर्या का संगठन करते समय बालक के किन पक्षों को ध्यान में नहीं रख सकते, या मतलब नहीं रखते हैं, है ना। तो इसका ऑप्शन ए है आयु, बी है अभियोग्यता, सी है मानसिक बौद्धिक स्तर और डी है आर्थिक स्थिति, है ना। तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? आर्थिक स्थिति, ये ध्यान में नहीं रखते हैं, है ना। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं।
आज का उन्नीसवां प्रश्न है, पाठचर्या निर्माण में बालक के महत्व को किस विद्वान ने अपनी पुस्तक करिकुलम प्लानिंग में उल्लेख किया है? करिकुलम प्लानिंग एक पुस्तक है, तो किस विद्वान ने? ऑप्शन ए है हेराल्ड टी जॉनसन, बी है एडवर्ड ए क्रग, सी है पेस्टालोजी, डी है फ्रॉवेल, है ना। तो इसका राइट आंसर क्या आ जाएगा? एडवर्ड ए क्रग। ये ध्यान रखिएगा, इनकी पुस्तक है करिकुलम प्लानिंग। इसमें क्या किया है कि बालक के महत्व को जो है पाठचर्या निर्माण में जो है उल्लेख किया है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, आज का बीसवां प्रश्न है, मनोवैज्ञानिक दृष्टि से पाठचर्या निर्माण के मुख्य निर्धारक है। क्या है मुख्य निर्धारक? परिपक्वता एवं विकास, व्यक्तिगत भिन्नताएं, सी है अभिप्रेरणा और डी है ये सभी। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ये सभी। मनोवैज्ञानिक दृष्टि से पाठचर्या निर्माण के मुख्य निर्धारक है क्या क्या है? तो परिपक्वता एवं विकास ये भी है, व्यक्तिगत भिन्नता होनी ही चाहिए, अभिप्रेरणा होनी चाहिए और ये सभी। इसका सही राइट आंसर हो जाएगा उपयुक्त सभी। चलिए आज का इक्कीसवां प्रश्न है, खाली जगह पाठचर्या शिक्षा के प्रमुख घटक के तौर पर समाज और समुदाय को आवश्यकताओं को समझने में सहायता करता है। क्या? तो शिक्षण केंद्रित, कार्य केंद्रित, मूल्य केंद्रित और छात्र केंद्रित, है ना। तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? कार्य केंद्रित। कार्य आधारित जो है पाठचर्या शिक्षा के महत्वपूर्ण घटक के तौर पर समाज और समुदाय को आवश्यकताओं को समझने में सहायता करता है, कार्य आधारित। चलिए ध्यान रखिएगा। चलिए आज का बाईसवां प्रश्न है, जैसे जैसे क्वेश्चन में आगे बढ़िएगा क्वेश्चन का लेवल बढ़ेगा और परीक्षा उपयोगी वीवीआई प्रश्न लेकर आए हैं, तो अंत तक बने रहे। चलिए आज आज का बाईसवां प्रश्न है, पाठचर्या में छात्रों के दैनिक जीवन से संबंधित कार्य शिक्षा को सम्मिलित करने का प्रत्यक्ष प्रभाव छात्रों के किस कौशल के विकास पर पड़ता है? किस कौशल के विकास पर, है ना। विवेचनात्मक कौशल नहीं, सृजनात्मक कौशल नहीं, विश्लेषणात्मक, ये ये कौशल पर जो है इसका प्रभाव पड़ता है। किस पे? तो विश्लेषणात्मक कौशल, ध्यान रखिएगा, बहुत वीवीआई क्वेश्चन है ये। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, किसके अनुसार पाठ्यक्रम वे सभी क्रियाएं सम्मिलित हैं जिनका हम शिक्षा के उद्देश्य की प्राप्ति के लिए विद्यालय में उपयोग करते हैं, है ना? किसके अनुसार? मुनरो के अनुसार कि कनिंघम के अनुसार कि अरस्तु के अनुसार, या इनमें से कोई नहीं? तो किसके अनुसार जो है पाठ्यक्रम वे सभी क्रियाएं सम्मिलित हैं जिनका हम शिक्षा के उद्देश्य की प्राप्ति के लिए विद्यालय में उपयोग करते हैं? तो मुनरो के अनुसार, मुनरो के अनुसार जो है हम शिक्षा के उद्देश्य की प्राप्ति के लिए विद्यालय में उपयोग करते हैं। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है आज का तेईसवां प्रश्न, चौबीसवां प्रश्न है, शिक्षा का आधार है। क्या आधार है शिक्षा का? आप लोग बताइए। पाठ्य पुस्तक है कि अध्यापक है कि विषय वस्तु है कि पाठ्यचर्या है? बताइए। तो शिक्षा का जो आधार है वह पाठ्यचर्या है। बहुत मोस्ट इम्पोर्टेंट क्वेश्चन है। तो यदि आप मेरी चैनल पर पहली बार आए हैं, ज़रूर आपसे रिक्वेस्ट है कि मेरी चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए। ऐसा ही कंटेंट देखना है तो बेल आइकन को प्रेस करना ही होगा, क्योंकि मैंने डेली एक वीडियो जो है ज़रूर अपलोड करते हैं, जिसकी सूचना आपको सबसे पहले मिले। जो अभी तक मेरी वीडियो को लाइक नहीं किए हैं, ज़रूर वीडियो को लाइक कर दीजिए और क्वेश्चन कैसा था ज़रूर कमेंट करके जो है बताइए। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन आज का पच्चीसवां प्रश्न है, किसके द्वारा शिक्षा के उद्देश्यों की प्राप्ति होती है? किसके द्वारा शिक्षा के उद्देश्यों की प्राप्ति होती है? आप बताइए। पुस्तक के द्वारा, खेलकूद के द्वारा, पाठ्य पुस्तक के द्वारा, इनमें से कोई नहीं। तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? पाठ्य पुस्तकों के द्वारा जो है शिक्षा के उद्देश्यों की प्राप्ति होती है। चलिए छब्बीसवां प्रश्न है, विषय वस्तु में सम्मिलित होते हैं। विषय वस्तु में क्या क्या सम्मिलित होते हैं? अवधारणाएं, विषय, थीम, उपर्युक्त सभी। तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? उपर्युक्त सभी। ध्यान रखिएगा, उपर्युक्त सभी, सभी जो है विषय वस्तु में सम्मिलित होते हैं। सातवां, उद्देश्य सामान्यतः विभाजित किया जाता है। उद्देश्य जो है सामान्यतः किसमें? तो व्यक्तिगत, सामाजिक, बौद्धिक, उपर्युक्त सभी। तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? उपर्युक्त सभी। उद्देश्य को सामान्यतः विभाजित किया जाता है व्यक्तिगत रूप से, सामाजिक रूप से और बौद्धिक रूप से, तीनों रूप से। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, पाठ्यक्रम निर्माण के विभिन्न आधार हैं। पाठ्यक्रम निर्माण के विभिन्न आधार हैं, क्या क्या? दार्शनिक आधार, समाजशास्त्रीय आधार, मनोवैज्ञानिक आधार, उपर्युक्त सभी। तो पाठ्यक्रम निर्माण के ये तीनों आधार जो है सम्मिलित होते हैं। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, दर्शन पर पाठचर्या का संगठन जितना आधारित है उतना शिक्षा का कोई अन्य पक्ष नहीं है, यह कथन किसका है? दर्शन पर पाठचर्या का संगठन जितना आधारित है उतना शिक्षा का कोई अन्य पक्ष नहीं है, तो यह कथन जो है किसका है बताइए आप लोग? मुनरो का है कि कनिंघम का है कि अरस्तु का है कि रस का है? तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन डी रक्स है ना, इसका ऑप्शन क्या हो जाएगा? रक्स का है, ऑप्शन डी इसका रक्स का है। चलिए आज का तीसवा प्रश्न है, पाठचर्या कैसा होना चाहिए? प्रजातंत्र की भावना को विकसित करे, बिल्कुल सही है। जो लचीला और उदार हो, राष्ट्रीयता की भावना को जागृत करे, ये भी बिल्कुल सही है। जो देश का उत्तम नागरिक बना, ये भी सही है। तो इसका मतलब है उपर्युक्त सभी। पाठचर्या का कैसा होना चाहिए? उपर्युक्त सभी। इस तरह इसका जो है आंसर हो गया। चलिए आज का अंतिम सवाल यही था। अब कल आप लोगों के लिए यूनिट फोर का VVI most important question लेकर आएंगे। तो वीडियो कैसी लगी ज़रूर कमेंट करके बताइए और एक लाइक जर देकर ज़रूर जाइए। आपका एक लाइक मुझे मोटिवेशन प्रदान करेगा। तो सभी को मेरी तरफ से गुड नाइट, शुभ रात्रि।